अलाबाद उन्वस्टी का फ्लेड ट कॉलेज जगत तारं डिगरी कॉलेज को अम आज आपको दिखाते हैं इसका पूरा व्लॉग यहां पे लाइबरी है जगत तारं डिगरी कॉलेज की यहां पे शाही लड़िकिया बैट के पर ते लाइबरी बेस्ता है इसके बाद खतम होने के बाद लड़किया बैठती भी इं और यहां थे अप उन्टरूआ करेंगे तो यह है जिगोगाराफी डेपार्टमेट यहां पे चलती है इसे च़ेह जिगोगाराफी डेपार्टमेंट अबेश्चा डिपार्टमेंट क्या सकते हैं यहां पर इंफर miracle के हृसक् सेमिनार होता है, यह जगत हरंब इगरी कॉलेज का सेमिनार रूम है, इसके बाद आप देख सकते हैं आप B.com की से फैकल्टी इधर है और B.A. की फैकल्टी के कुलासेज ऊपर चलती है, अभी हम अगर चलते हैं B.com faculty, जगत हरंब इगरी कॉलेज जो की जाज, जाज, जाज यह से आपको चाय वाय मिल जाएका चाय और समूसा सायद मिल सकता है na यह देखिए डॉकमेंटेशन सेंटर और अगर आजाते हैं तो कॉमर्स डेपार्टमेंट है अभी चीजें बहुत पहले से सुधर रही हैं पहले से इंफ्रास्ट्रक्चर काफी सुधार आया हुआ है जगतारन गल्स डेगरी कॉलेज में जब से प्रोफेसर आसीमा घूस मैं यहां का कारिभार समाली है तब से काफी कुछ सुधार यहां पर देखने को मिला है इस कॉलेज में नया कॉमन रूम बना है लडिकों के लिए वास्रूम अच्छे से बना हुआ है और इंफ्रास्ट्रक्चर पर भी काम चल रहा है अब ही आपको दिखा रहे हैं क्लासिज मे से बच्ची से बैठें यह उपर आजाते हैं कॉमर्स बिल्डिंग जगतारन गर्स्डीर कॉलेज काुछली आपको बीए की आट्स की बिल्डिंग दिख रहे है और उसके बाद फिर अगर हम इधर देखते हैं यह हैं यहां पर क्लास बी चले रूम नंबर थ्री यहां पर तमाम क्लाफिज आप देख सकते हैं और अगर अगर आफे आप चलते चलेंगे तो धीरे धीरे और भी चीजें बहतर हो जाएंगी यहां पर बी और बीकॉम का कोर्स संचालित होता है जगतर अरंगल्स टिगडी कॉलेज मैं यूजी की अगर बात करें तो अभी चीजें बेवस्थित हो रही हैं जो क्लास्रोम से परियाप थेंग तरह से करनी है तो इसके लिए बच्च में बैठी रही यह अर चलती हैं चाहे 10 बच्चे आइं चाहे 100 बच्चे आइं चाहे 1 भी बच्च आये तो माहां पढ़ाई रही है एक गृुप डिस्कुर्श में तो आय नहीं सकते हैं तो इस वीडियो के मादधम से आप देख सकते हैं कि कैसा यह कॉलेज है कॉमर्स बिल्डिंग के क्लासेज आप देखी सकते हैं यहां पर 10-15 लोग बैठ के पढ़ रहे हैं मैं यहां पर पढ़ा भी यह क्लास पर्मानिंट और रेगल ले रही हैं कॉमर्स की थे सब्सक्राइब है हैं सारी डाब से शुवर कैसकते हैं यहमर्स चींद के भाद फिर हम अगर चलते हैं तो आर्टस का जो क्यमपर्स है यानि कि जहां पर बी य की चलती है यहां पर कैंटीन है, आप बहुत अंदर से देखिए, बहुता सामान तो नहीं रखा गया है, लेकिन चाय भाए पी कर आप अपने भूख को मिटा सकते हैं, इस तरफ बिल्डिंग दिख रही है, यहां पर आप आप पर चलती है, और अगर हम उपर चलते हैं, तो फिर यहां पर सिधे आप देख सकते हैं, की सीड़ियों से ऊपर चल्ने पर फिर उपर आठ्स का यहां ख्लास चलती है ब शैकर देख सकते हैं किस तरिके के ख् masculinity ले रहे हैं और शैड़ियों सब्सक्रीटाइ तर ते ऐसे की स्लेः पिर चललते हैं तो यहां पर देख सकते एक लास से दूसरे क्लास में अब लाफे चल रही हैं बच्चे बैठे वो यह यह बीए की क्लास्रूम से हैं और यह पूरा गैलरी है यहां पे तमाम क्लास्रूम भी हैं और अगर अब मैं फे नीचे-नीचे आएंगे तो फिर ओवराल यह क्या सकते हैं कि कॉलेज अच्छा है अभी यह कॉमन रूम यहां पर बन रहा हैं और यहां पर वाटर कूलर है और यहां पर पाने की ब्यवस्ता की गई है और यह में गेट हम देख सकते हैं जगतारन गर्स टिगरी कॉलेज का तो इस तरीके से पूला व्लॉग आ आपने देखा